तो ये बात उस समय की है जब लोग शिक्षा लेने के लिए छोटे छोटे आश्रमों में अपने गुरु के पास जाया करते थे और उनके गुरु ही उनको चीज़ें सिखाया करते थे। जी हाँ, नमस्कार, मेरा नाम Dev Siddharth है, आप मुझे oyspa पर देख रहे हैं। आपके लिए नई नई कहानियाँ लाने का काम शुरू कर दिया है मैंने, तो सुनते रहिए, Subscribe करते रहिए, Like भी करते रहिए। तो मैं आपसे बात कर रहा था एक गुरु और शिष्य की। जब लोग जब लोग अपने बच्चों को छोटे-छोटे आश्रमों में शिक्षा देने के लिए भेजते थे, बात उस समय की है। एक बार एक गुरु और एक शिष्य के बीच में बात चल रही थी। गुरु शिष्य ने अपने गुरु से बोला कि अगर आप सत्य को प्राप्त कर चुके हैं, अगर आपने सच को पा लिया है, तो फिर भी आप इस आश्रम में ही क्यों रहते हैं? आप दुनिया में क्यों नहीं निकल जाते? आप ये भिक्षा मांगकर क्यों खाते हैं? इस बात पर गुरु ने उसे कहा कि चल ठीक है, मैं तुझे आज आज्ञा देता हूँ, जाकर के मेरे लिए कुछ कमा के ले आ, अब भिक्षा नहीं मांगना। कमाने की बात से लड़का वहाँ से निकला। वहाँ से निकलने के बाद जैसे ही वो एक घर पर पहुँचा, क्योंकि वो ब्राह्मण था, भिक्षा लेने के लिए वो एक घर पर पहुँचा, उसने कमाने की बात ही छोड़ दी। जैसे ही वो उस घर पर पहुँचा, उस घर पर उसे एक बहुत सुंदर सी लड़की दिखाई दी। लड़की दिखाई दी तो उसे, उस लड़के को उस लड़की से प्रेम हो गया। जैसे ही उसको उस लड़की से प्रेम हुआ, वो उसमें इतना खो गया कि उसने उसे तुरंत ही कह दिया कि मैं तुमसे विवाह करना चाहता हूँ। चूँकि वो ब्राह्मण था, उसे उस घर में रखा गया, सम्मान दिया गया। और शाम को जैसे ही उस लड़की के पिता आए तो उसने उस लड़की के पिता से बात की। जब उसने उस लड़की के पिता से बात की तो उस लड़की के पिता ने भी हामी भर दी, क्योंकि वो ब्राह्मण था। दोनों की शादी हो गई। शादी के बाद तीन वर्ष भी बीत गए। तीन वर्ष बीतने के बाद दोनों पति पत्नी, लड़की का बाप और उस भिक्षा मांगने वाले शिष्य, जो भिक्षा मांगने वाला शिष्य था, उसके दो बच्चे भी हो गए। सारे लोग काफ़ी सुख और शांति के साथ उसी गांव में रहने लगे। उस गांव में रहते रहते एक दिन वहाँ पर बाढ़ आई। जैसे ही वहाँ पर बाढ़ आई तो वो घर बह गए, वो सारे लोग बह गए। अब बचा, जब पानी इतना ज़्यादा हो गया तो सबसे पहले उस लड़की का बाप बहा। उस लड़की के बाप के बहने के बाद ये जो भिक्षा मांगने शिष्य गया था, ये शिष्य और वो लड़की, वो दोनों अपने बच्चों को बचाने की बहुत कोशिश करते रहे। फिर भी पानी के तेज बहाव में पहले उसका एक बच्चा, फिर उसका दूसरा बच्चा, ऐसे करके दोनों बच्चे बह गए। उसके पश्चात उस शिष्य ने अपनी पत्नी को बचाने की भी बहुत कोशिश की, लेकिन नहीं बचा पाया। पानी का बहाव इतना ज़्यादा था कि उसकी पत्नी भी बह गई। जब उसकी पत्नी बह गई तो वो अकेला क्या करता, वो घबरा के पानी में डूबने लगा। जैसे ही वो पानी में डूबता वैसे ही उसकी नींद खुली। हाँ, उसकी नींद खुली क्योंकि वो अभी भी अपने गुरु के सामने ही बैठा हुआ था और एकदम से उसके गुरु की पता नहीं किस कार्यप्रणाली की वजह से वो समाधि की ओर चला गया था, यानी कि वो नींद में पहुंच गया था थोड़ी सी, और वो नींद में ये सपना देख रहा था। जैसे ही वो उठा तो उसने अपने गुरु से पूछा कि मैं तो यहाँ पर हूँ, लेकिन मैंने सारा कुछ देख लिया। गुरु ने कहा कि मैं यही तुझे दिखाना चाहता था कि जब तू कमाएगा और बाहरी संसार में निकलेगा तो तुझे ये सब देखना पड़ेगा, लेकिन उसके बीच में तू कहीं ये ना भूल जाना कि तेरा गुरु भी है, तेरा परिवार भी है और ये सारा जीवन है और सबसे पहले परमात्मा है। परमात्मा को पाने के लिए तुझे ध्यान करना पड़ेगा और हमेशा ध्यान में रहना पड़ेगा। तो दोस्तों, पैसे के लिए इतना कुछ ना भूल जाएं, इतना खो ना जाएं कि आप अपने जीवन को ही भूल जाएं कि वो जीवन क्या है। नमस्कार।